आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में देखिए क्या बोला है कि दो वायर जो है sonometer के आर इन union, मतलब रेजोनेंस कर रहे हैं एक दूसरे के साथ, और हमसे बोला है कि when one of the length of the when length of one of the wire is increased by one percent, ठीक है, तो एक दोनों में से एक का लेंथ जो है हमने इंक्रीज कर दिया वन परसेंट से, तो थ्री बीट्स सुनाई देती हैं दो सेकेंड में, ठीक है। तो चलिए हमसे पूछा है कि फ्रीक्वेंसी ऑफ ओरिजिनल वायर्स कितना था, ठीक है। तो चलिए देखते कैसे करेंगे इसको। सबसे पहले देखिए हम जो है दो दो आ, मतलब फ्रीक्वेंसीज कंसिडर करेंगे। एक तो एन, एन वन, ये क्या होगा, ये होगा वी बाय टू एल। देखिए दोनों केसेस के लिए जो है वेलोसिटी ऑफ साउंड सेम रहेगी, क्योंकि देखिए टेंशन और मास पर यूनिट लेंथ चेंज नहीं हो रहा है, हमने बस इंक्रीज कर दिया लेंथ इसकी। और एन टू जो एल वन इधर आ जाएगा और एन टू जो होगा ये होगा V by two L two, ठीक है। तो देखिए एल एल टू जो है हमें बोला है कितना है, वन परसेंट बढ़ा दिया, यानी one zero one by hundred L one, ठीक है, ये इतना हो गया। तो इसको क्या लिख सकते हैं हम, one point zero one times of L one. तो ये देखिए एन टू की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये होगी V upon two into one point zero one times L one, ऐसे लिख सकते हैं हम। तो देखिए N one by N two ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, देखिए ये होगा V by two L one into V by two into one point zero one times L one. तो देखिए V V two L one two L one cancel और ये आ जाएगा वन पॉइंट ज़ीरो वन, ठीक है। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं कि N one is greater than N two, ठीक है। और हमें बोला है कि देखिए जब लेंथ इंक्रीज कर देते वन, वन, वन परसेंट से, तो जो हमें कितनी थ्री बीट्स टू सेकेंड में सुनाई देती है। तो एक, एक सेकेंड में कितनी, वन सेकेंड में कितनी बीट सुनाई देगी, थ्री बाई टू बीट्स, ठीक है। और देखिए एन वन बड़ी फ्रीक्वेंसी एन टू से, तो हम लिखेंगे यहाँ पे, देखिए मैं ध्यान से लिख देता हूँ कि N one minus N two equals to three by two, यही होता है बीट्स, बीट्स के, बीट्स का डेफिनेशन। तो देखिए यहाँ N one minus N two ये हो गया थ्री बाई टू, और एन टू की वैल्यू क्या कैलकुलेट की, देखिए एन वन की वैल्यू क्या कैलकुलेट की थी हमने, one point zero one times of N two, तो N one minus one point zero one times of, sorry one point zero one times of N two, N one की value one point zero one times of N two है, minus N two equals to one point five, यही हो गया। तो देखिए zero point zero one N two equals to one point five, तो एन टू की वैल्यू क्या हो गई, ये हो गई fifteen hundred, sorry one fifty hertz, one fifty hertz आ जाएगी इसकी वैल्यू।
और हमसे पूछा क्या था कि फाइंड द ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी, और ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी कितनी थी, एन वन। तो देखिए वन जीरो वन, सॉरी यहाँ मैं लिख दूंगा कि N one by N two equals to one point zero one, और एन टू की वैल्यू कितनी है 150। तो देखिए N one equals to one fifty into one point zero one, इसकी वैल्यू आप कैलकुलेट करेंगे तो आपको आ जाएगी 151.5 हर्ट्ज। इतनी थी ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।